आज के इस वीडियो में हम लोग इस्टार्ट मेन्यू के बारे में सिखेंगे इस्टार्ट मेन्यू में आल प्रोग्राम्स में जो सारा उप्शन्स है उसके बारे में हाई फ्रेंट्स मैं हूँ दीपक और स्वागत आपका मोडन केंप्यूटर के यूट्यूब चैनल में फ्रेंट्स अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सक्स्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को जल्द से जल्द सक्स्राइब कर ले क्योंकि इस चैनल में आपको केंप्यूटर और मोगाल से रिलेटेड धेरो सारे टिप्स और ट्रिक सीखने को मिलेंगे अब हमारी चैनल में यहां के रेट कलर का सक्स्राइब का बटन दबा सकते हैं और यह बिल्कुल फ्री है सक्स्राइब करने में कोई भी पैसा नहीं लगता है सबसे पहले स्टार्ट को लेट किलिक करना है और उसके बाद आपको यहां और प्रोग्राम्स में किलिक करना है और प्रोग्राम्स में इसे सेरीज में पाहला ओक्षन मिलेगा आपको calculator का क्लिक किए और बाकि आप यहां से calculator का काम कर सकते है Next Options है Start All Programs Assessories Snipping Tool यह Notepad बगर है जो है Paint बगर है यह सब सोटा सब चीज़ है Notepad सब आगे आपको हम HTML के किलास में बताएंगे और अगर आपको Paint यह WordPad भी सिखना है यह तो बहुत असान है अगर फिर भी आपको सिखना है अगर आप नहीं जानते हैं तो हमारे आप नीचे दिए गए Comment Box में Comment कर सकते हैं मैं इसके लिए भी एक वीडियो बना दूँगा तो चलिए देखते हैं Snipping Tool Snipping Tool के थूरू जैसे आप देखे हूंगे आज कल Android Mobile में Screen Capture का एक Options देता है Screen Capture से होता है क्या आपके Screen पर जो कुछ भी Show कर रहा है उसको यह Capture कर लेगा यानि उसका Photo बना देगा उसी तरह आप अपने Computer में भी कर सकते हैं जैसे अगर आपको Computer में दिखरा कोई भी Menu या Screen कहीं पढ़का भी आपको Photo लेना हो तो उसके लिए आप Snipping Tool का यूज कर सकते हैं जैसे मैं अभी Microsoft Office Word Open कर लेता हूँ अगर आपको कभी जरूरत पढ़ जाए कि ये Home Tab के Reven का Photo चाहिए और इसके बारे में हम लिखना चाहते हैं इसमें कौन्चा Options क्या है या किसको क्या बोला जाता है तो उसके लिए आपको सबसे पहले Snipping Tool open करना होगा All Programs, Assessories, Snipping Tool Snipping Tool open होने के बाद ये आपके Screen को धूनला कर देगा क्योंकि ये अभी यहां से New Select है अगर आप Box, Rectangle जैसा चाहिए यह से ले सकते हैं तो मैं By Default Rectangle में ही रखता हूँ Free From में होता है कि आप जहां से चाहिए जैसा चाहिए वो ऐसा Select कर सकते हैं तो चलिए मैं इसको Drag करता हूँ Corner पे आए Left के लिए दावे रखना है और इसको खीच लेना है आपको जिस एरिया का भी फोटो चाहिए यह हो जाने के बाद आप इसको Save भी कर सकते हैं या तो Copy करके Direct Word में ला सकते हैं लेखे जैसा मैंने इसको Copy कर लिया Minimize और यहां आपको Right क्लिक करके Paste कर देना है या तो Ctrl भी से Paste कर देना है वो पिक्चर आपका यहां पर आ जाएगा इंसर्ट हो जाएगा इसका मैं थोड़ा सा Size बढ़ालता हूँ अब आप चाहे तो इसका Name लिख सकते हैं जैसे मैं यह करके आपको दिखा देता हूँ इंसर्ट में आए Snipping Tool यह सोड़ी Shaps में आएंगे और यहां से आप चाहे तो Rectangle भी ले सकते हैं या तो Direct Text Box भी ले सकते हैं चलिए मैं Text Box ही ले लता हूँ और यहां से जैसे मैंने लिख दिया Group अब इसका चाहे तो Size बगर बढ़ा सकते हैं और इसके बारे में हम Details में Microsoft Office Word 2007 के Class में पढ़ेंगे यह मैं सिर्फ Snipping Tool के बारे में अभी आपको बता रहा हूँ अब चाहे तो यहां से फिर से Shapes में जाके Aero लगा सकते हैं इसके लिए कि यह Group है देखे इस तरह से इसके बारे में Details हम लोग Word के Class में पढ़ेंगे यह सिर्फ Snipping Tool के बारे में आपको बता रहे हैं भी चलिए इसको Cancel कर देते हैं अगर आपको फिर से नया Capture करना हो इसक्रीन तो उसके लिए फिर आपको New पे किलिक करना होगा और जिसको भी आप केप्चर करना चाहते हैं उसको लेप किलिक दावे रखना होगा और Select करना होगा यानि Drag करना होगा खीचना होगा देखिए बन गया आप चाहिए इसको Save करके भी रख सकते हैं जैसे मैं इसको Save कर देता हूं Desktop पे Tax Bar Save यह पिक्चर आपका Desktop पर Save हो गया यह था Snipping टूल के बारे में अगला उप्चन से Magnifier इस्टार्ट ऑल प्रोग्राम्स एसे स्रीज यहां आपको मिलेगा Easy of Access के अंदर Magnifier Easy of Access एंटर यह हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे इस उप्चन में पढ़ेंगे कि आप कैसे Keyboard से Mouse Pointer को चला सकते हैं यह Mouse Pointer आपका Keyboard के थुरूर Run करेगा तो वो हम लोग आगे की किलास में सिखेंगे अभी हम लोग Magnifier को सिखते हैं Magnifier को किलिक किए यह आपके Screen को Magnifier करेगा यानि Zoom करेगा जैसा देख रहे हैं अभी यह 200% में है 200 से इसको हम लोग और बढ़ा लेते हैं पलस करते हैं देखे यह Screen आपका बड़ा बड़ा दिख रहा है तोटल अब इसको हम छोटा करते हैं 100% हो गया यह बाइडिफोल जैसा रहता है चलिए इसको हम लोग क्लोज कर देते हैं Next Options आपका On Screen Keyboard इसका बहुत फाइदा है जैसे आपका कभी भी Keyboard खड़ाब हो जाए तो आप On Screen Keyboard से इसका यूज कर सकते यानि Keyboard का यूज कर सकते जैसे Open करने के लिए All Programs में जाएंगे EASY Series Easy of Access के अंदर मिलेगा आपको On Screen Keyboard जैसे आप देख रहे हैं यह Keyboard आ चुका है चलिए मैं इससे अब कुछ लिखता हूँ अभी तो डेक्ट्टोप पर कुछ लिखाएगा नहीं इसके लिए को आपको Text Editor ओपेन करना होगा चाहे वर्टपेड हो, Notepad हो यह Microsoft Office Word हो तो मैं यहां से वर्टपेड ही ओपेन कर लेता हूँ फिर जो भी आपको सेंबल चाहिए उसको किलिक कर देजिए, यहां से आप यूज कर सकते हैं असानी से अगर आपका कभी भी Keyboard ख़ड़ाब हो जाए, प्रोबलम दे दे तो शेले, Next Options इसको अभी हम लोग क्लोज कर देते हैं अगला है आप अपने केंप्यूटर में लगे हार्डिक्स को कैसे चेक किजिएगा और हार्डिक्स के साथ-साथ रैम को भी कैसे चेक कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको स्टार्ट में जाना होगा All Programs, AC Series System Tools System Tools के अंदर मिलेगा System Information System Information को यहां किलिक करना है उसके बाद आपको यहां Components के पलस पे किलिक करना है Components में जितना भी Options होगा यह सब Expand हो जाएगा जानी बाहर निकल जाएगा खुल जाएगा इसके बाद आपको आना है Storage के पलस पे इसके बाद आपको किलिक करना है द को और यहां size में बता देगा आपको 931.51 GB यानि आपका 1000 GB का hard x सिसमें लगा हुआ है यह तो हो GYJeff चेक करने के लिए अगला है RAM कैसे चेक करेंगे RAM चेक करने के लिए आपको start control panel और यहां control panel में आपको जाना होगा system में चलिए हम system को click कर देते हैं यहां आपको मिलेगा रैम का साइज देखे इंस्टाल मेमरी रैम 4GB यह 4GB का रैम इसमें लगा हुआ है और यूज करने दे रहा है यह 3.41GB यानि कोई भी मेमरी हो आपका चाया हार्डिक्स हो रैम हो यह मेमरी कार्ड हो मुवाइल का यह पेन राइब हो यह कभी भी आपको फूल स्पेस य के लिए नहीं देगा वह अपने सुरक्षा के लिए बचा के रखता है अगला आपका आप तो सिस्टम यानि रैम चेक करने के लिए कंट्रोल पैनल में यहां से भी आ सकते हैं दूसरा तरीका है केंप्यूटर पर राइट किलिक किजिए और प्रोपर्टी में जाके चेक कर सकते हैं यहां आपको रैम और प्रोसेसर यानि सीप्यू इसमें कोड़ाई 3 लगा हुआ है और सिस्टम टाइप यानि सिस्टम का जो सौफ्ट्वेर है वो 32 बीट का है 32 बीट चौशट बीट अभी मैक्सिमम 86 बीट का सौफ्ट्वेर आता है जितना ओप्शन्स अभी आप लोगों ने और प्रोग्राम से ओपेन करने के लिए सिखा इसको आप लोग सर्च से भी ओपेन कर सकते हैं यानि और प्रोग्राम में जितना भी ओप्शन्स है जो भी सौफ्ट्वेर है वो सब आप सर्च से भी निकाल सकते सर्च करके जैसे अगर आपको calculator open करना हो तो C-A-L-C यह आपका calculator आ जाएगा यदि आपको run से open करना हो तो start run और run में पूरा calculator का spelling नहीं लिखना है सिर्फ लिखना आपको C-A-L-C और इसको OK कर देना है यह आपका calculator open हो जाएगा अगला सिनिपिंग टूल S-N-I-P देखिया आगया सिनिपिंग टूल इसको cancel कर देते हैं और close कर देते हैं तीसरा आपका magnifier यह आपका magnifier आ चुका है तो search करके आप जो चाहे वो program open कर सकते हैं इस तरह देसे on screen keyboard on screen keyboard यह देखिये first में आ चुका है आपका start आप चाहें तो जो भी program आपको बार बार open करना पढ़ रहा है वो आप tax bar में pin up करके रख सकते हैं जैसे मान के चलिए आपको सिनिपिंग टूल बार बार open करना पढ़ रहा है तो आपको बार बार start all program एसे series और यहां जाके फिर आपको सिनिपिंग टूल को open करना होगा तो हम लोग इसको tax bar में pin up कर सकते हैं pin up करने के लिए जरूरी यह है कि आपका जो भी option से वो tax bar में इसको करना चाहिए दिखना चाहिए तो उसके लिए पहले इसको cancel कर देते हैं cancel करने के बाद यह आपको tax bar में तो करने लगेगा उसके बाद आपको यहां पर यानि जो भी आपका program है उस पर right click करके पिन दिस program to tax bar करना होगा यानि यह program आपका tax bar में pin up हो जाएगा पिन हो जाएगा पिन कर दिए अब देखिए इसको close भी कर देते तो भी आपका यह tax bar में so करेगा ही next जैसे calculator calculator क्लिक किए right click pin this program to tax bar अब इसको close कर देंगे तो भी यह tax bar में so करेगा जैसे on screen keyboard on screen keyboard right click यह होता है अभी क्या problem हो रहा है जो भी menu आया वो पीछे चलिया यानि keyword के पीछे चलिया तो हम लोग keyword को पहले यहां से खिसका लेंगे थोड़ा सा उपर उसके बाद right click pin this program to tax bar अब देखिए इसको close कर देते यह साड़ा यहां आपको सो करेगा हमेशा दिखेगा अगर आप चाहते इसको हटा दे तो फिर से इस पर right click करके आपको अनपीन दिस प्रोग्राम फ्रॉम टाक्सवार करना होगा यानि टाक्सवार से इस प्रोग्राम को अनपीन कर देगा हटा देगा हटा दिए आगे अभी डेर साला उप्षेंस है और एक उप्षेंस है जो मैं आपको अभी इसी क्लास में बता देता हूं यह उप्षेंस है रन का यानि अगर आपके केंप्यूटर के स्टार्ट मेन्यू में अगर रन नहीं दिखे तो इसको हम लोग कैसे लाएंगे तो इस तो सट्डाउन पे राइट किलिक लिप अाप करते तो आपका केंप्यूटर अफ हो जाए गा तो राइट किलिक उसके बात प्रोपाटीज बेजाना है हैं और यहां आपको मिलेगा इस्टार्ट मेन्यू का कस्टमाईज केस्टमाईज को कि लिक करेंगे और यहां सबसे न रन कमांड नहीं आ रहा है अगर आपको फिर से लाना हो तो सेम प्रोसेस राइट केलिक प्रोपर्टीज तो आप यह टाक्सवार इनिस्टाट मेनू प्रोपर्टीज पर आज आएगेगा उसके बाद कस्टमाइज में जाना है फिर डाइरेक्ट स्क्रोल डाउन करके नीचे आके आपको रन कमांड में जाना है ओके अपलाए ओके और यह पावर बटन एक्षन है यह मैं पिछले क्लास में भी बता चुका हूं आप चाहे तो मेरा पीछे वाला वीडियो देख सकते हैं ओके यह रन कमांड आ चुका है फ्रेंड्स अगर यह आपको वीडियो अच्छ जल्द से जल्द सक्स्राइब कर लें क्योंकि इसमें आपको केम्प्यूटर और मॉवाइल से रिलेटेड धेरे सारे टीप्स और ट्रिक सीखने को मिलेंगे थैंक्यू फॉर वाचिंग देखते रही है सीखते रही है